आज हम बात करने वाले हैं भारतीय इतिहास के सबसे दिल दहला देने वाले अपहरण कांड की, जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। ये घटना है दिसंबर 1999 की, जब भारतीय एयरलाइंस की फ्लाइट IC 814 को कुछ आतंकवादियों ने हाइजैक कर लिया और उसे कंधार ले जाया गया। ये घटना न सिर्फ भारत के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक चेतावनी थी। तो चलिए जानते हैं कि आखिर कैसे हुई ये खौफनाक घटना और क्या हुआ इस पूरे हाइजैक के दौरान। 24 दिसंबर 1999 की बात है, जब भारतीय एयरलाइंस की फ्लाइट IC 814 नेपाल की राजधानी काठमांडू से भारत के दिल्ली के लिए उड़ान भर रही थी। फ्लाइट में 176 यात्री और क्रू मेंबर सवार थे। जब फ्लाइट ने भारतीय वायु क्षेत्र में प्रवेश किया, तभी पांच हथियारबंद आतंकवादियों ने विमान को हाइजैक कर लिया। उन्होंने पायलट को धमकाया और फ्लाइट का रुख बदलने का आदेश दिया। यात्रियों को बंधक बना लिया गया और विमान का कंट्रोल आतंकियों के हाथ में आ गया। हाइजैक के बाद आतंकियों ने सबसे पहले विमान को भारत के अमृतसर हवाई अड्डे पर लैंड करने का निर्देश दिया। भारतीय अधिकारियों को भी इस हाइजैक की सूचना मिल चुकी थी और अमृतसर हवाई अड्डे पर विमान की आपात लैंडिंग कराई गई। लेकिन स्थिति इतनी नाजुक थी कि आतंकियों ने ईंधन भरवाने के बाद तुरंत विमान को दुबई के लिए रवाना कर दिया। विमान दुबई के रास्ते में था, लेकिन ईंधन की कमी के चलते आतंकियों को लाहौर, पाकिस्तान में मजबूरन लैंडिंग करनी पड़ी। लाहौर हवाई अड्डे पर पाकिस्तानी अधिकारियों ने विमान को उतारा और थोड़े समय के लिए इसे यहां रोका गया। फिर आतंकियों ने दुबई की ओर उड़ान भर दी। दुबई में आतंकियों ने कुछ यात्रियों को रिहा किया, जिनमें महिलाएं और बच्चे शामिल थे, लेकिन अब भी अधिकांश यात्री बंधक बने हुए थे। दुबई से उड़ान भरने के बाद आखिरकार आतंकियों ने विमान को अफगानिस्तान के कंधार में लैंड कराया। कंधार उस समय तालिबान के नियंत्रण में था और तालिबान की भूमिका इस पूरे घटनाक्रम में काफी संदिग्ध रही। अफगानिस्तान के तालिबान शासकों ने भारत से बातचीत करने का प्रस्ताव रखा, लेकिन भारतीय सरकार ने आतंकियों की मांगों पर सख्त रुख अपनाया। आतंकियों ने भारतीय सरकार से तीन खतरनाक आतंकवादियों को रिहा करने की मांग की। इनमें मसूद अजहर, उमर शेख और मुश्ताक जरगर शामिल थे। ये तीनों आतंकवादी भारत की जेलों में बंद थे और आतंकियों ने साफ कह दिया कि अगर इनकी रिहाई नहीं की गई तो विमान में बंधक यात्रियों की जान को खतरा हो सकता है। भारत सरकार के सामने एक बड़ा सवाल खड़ा था। अगर आतंकियों की मांग पूरी की जाती है तो इसका मतलब होगा आतंकवादियों को बढ़ावा देना।
लेकिन अगर ऐसा नहीं किया गया तो बंधक बने यात्रियों की जान खतरे में थी। भारतीय जनता और मीडिया का दबाव भी सरकार पर था। इस पूरे घटनाक्रम ने अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार को गहरे संकट में डाल दिया था। कई दिनों तक बातचीत और मंथन के बाद भारतीय सरकार ने आतंकियों की शर्तें मानने का फैसला किया। 31 दिसंबर 1999 को मसूद अजहर और बाकी आतंकियों को रिहा कर दिया गया। इनकी रिहाई के बाद विमान में बंधक बनाए गए यात्रियों को भी छोड़ दिया गया और इस तरह से यह हाइजैक खत्म हुआ। लेकिन इस समझौते की कीमत भारत को भविष्य में भुगतनी पड़ी। इस हाइजैक के बाद रिहा किए गए मसूद अजहर ने पाकिस्तान लौटकर आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद की नींव रखी, जो बाद में भारत पर कई बड़े आतंकी हमलों के लिए जिम्मेदार बना। इनमें 2001 का भारतीय संसद पर हमला और 2019 का पुलवामा हमला शामिल है। इस घटना ने भारत को यह सिखाया कि आतंकियों से सौदा करना कितना खतरनाक हो सकता है। इस पूरे घटनाक्रम के दौरान भारतीय सुरक्षा एजेंसियों की भी भूमिका पर सवाल उठे। कुछ लोगों का मानना था कि अगर अमृतसर में ही आतंकियों को रोकने की कोशिश की जाती तो शायद यह हाइजैक रोका जा सकता था। लेकिन उस वक्त की स्थिति को देखते हुए तत्काल निर्णय लेना आसान नहीं था। तो दोस्तों, ये था कंधार हाइजैक का पूरा किस्सा, जो न सिर्फ भारत के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक बड़ी चेतावनी थी। इस घटना ने हमें सिखाया कि आतंकवाद के सामने झुकने का अंजाम कितना खतरनाक हो सकता है। अगर आपको ये वीडियो जानकारीपूर्ण लगी हो तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी और भी कहानियां सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।